नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में पूरी जानकारी Icebreaker Evolving Cue के पीसेज आपको कहाँ कहाँ से और कितने कितने मिलेंगे। दोस्तों, मैं ये जानता हूँ कि ये वीडियो मेरी थोड़ी सी लेट हो गई है, लेकिन आप लोगों ने देखा होगा कि मैंने कल दो वीडियोस पोस्ट किए हैं। सीज़न जब कुछ स्पेशल होता है तो इस पर काम भी बहुत ज़्यादा करना पड़ता है, इसलिए ये वाली वीडियो थोड़ी सी लेट हो गई है। आइस लाउंज एपिक टेबल पर जब विक्ट्री बॉक्स मिलेंगे, प्रो विक्ट्री बॉक्स, और उनमें आपको 10 पीसेज मिल जाएंगे। उसके बाद आइस लाउंज एपिक टेबल पर जब आप पाँच रिंग लगाएंगे तो हर रिंग पर आपको 10 पीसेज एक्स्ट्रा मिलेंगे। डेली मिशन में एक बॉक्स मिलेगा जिसमें आपको दो पीसेज मिलेंगे, और ये फ्री एड वाला जो बॉक्स है इसमें भी आपको दो पीसेज गारंटेड मिलेंगे एनिमेटेड क्यू के। नॉर्मल स्पिन में चार पीसेज और गोल्डन स्पिन में बारह पीसेज आपके लक पर डिपेंड करते हैं। ये जो स्पेशल बॉक्सेज होंगे इनमें सात पीसेज मिलेंगे, लेकिन इसमें कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको Icebreaker Evolving Cue का भी पीस मिल जाए। आज से ये स्नो पैच विन स्ट्रीक भी स्टार्ट हो चुकी है। इस विन स्ट्रीक की एक ख़ास बात ये होगी कि इसमें आप कम से कम आप तीन रिंग तो लगा ही लीजिए। पहली तीन रिंग के साथ आपको ट्वेंटी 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 पीसेज अपनी इवॉल्विंग क्यू के लिए मिलेंगे। ये विन स्ट्रीक ख़त्म होने के बाद 27 दिसंबर को स्लिपरी आइस चैम्पियनशिप आएगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ इसको आप कोशिश करके इसकी रिंग ज़रूर जीत लेना, क्योंकि इसकी रिंग अकेले ही आपको हंड्रेड पीसेज दिलवा देगी आपकी इवॉल्विंग Icebreaker Cue के। आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल पर ये वीडियो ऑलरेडी लगी हुई है, इसको ज़रूर देख लेना। चैम्पियनशिप चाहे कोई सी भी हो, लेकिन इसमें एक ऐसी ट्रिक बताई गई है कि आप बहुत आसानी से चैम्पियनशिप की रिंग जीत सकते हैं। जब भी कोई भी चैम्पियनशिप आती है ये वीडियो अपने आप चलने लगती है, मुझे किसी से कहना नहीं पड़ता है। इकतीस दिसंबर को गेम के अंदर आएगा स्लिपरी आइस टूर्नामेंट। इस टूर्नामेंट की भी वही विन स्ट्रीक की तरह खास बात होगी कि इसकी जो स्टार्टिंग की तीन रिंग होगी twenty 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 pieces ice breaker evolving cue के देकर जाएगी। इन सब के अलावा पूल पास के फ्री सेक्शन में पचास पीसेज तैयार रखे हुए हैं और परचेज वाले सेक्शन में सेवेंटी पीसेज। अब सबसे ज़रूरी बात इस क्यू को मैक्स करने के बारे में, टोटल 600 पीसेज की ज़रूरत पड़ेगी। एक्चुअली ये पाँच सौ छियानवे पीसेज ही आपको चाहिए होंगे, लेकिन जब आप कलेक्ट करेंगे तो 600 से ज़्यादा पीसेज आपके पास ऑलरेडी आ जाएंगे। इसके लिए एक महंगा रास्ता यह है कि आप यहाँ पर इवेंट शॉप में कैश खर्च करके पीसेस ले लें। इनका हिसाब किताब कुछ इस तरह से रहेगा कि पहला ऑप्शन इसकी लिमिट पाँच है तो यहाँ पर आप 250 कैश खर्च करके 50 पीसेस ले सकते हैं। सेकंड वाले कॉलम की लिमिट सेवन है और यहाँ पर कॉस्ट 100 कैश है तो यहाँ 70 पीसेज आपको मिल जाएंगे 700 कैश खर्च करके। तीसरे ऑप्शन में 150 कैश में 12 की लिमिट है तो यहाँ 120 पीसेज आपको 1800 कैश में मिल जाएंगे। लास्ट ऑप्शन में 360 पीसेज आपको मिल जाएंगे 7200 कैश स्पेंड करने के बाद। इस तरह से केवल परचेस सेक्शन से ही आपके 600 पीसेज आ जाएंगे। अब जो मैं आपको बात बताने जा रहा हूँ वो आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखती है कि अपने कैश को हमेशा बचा कर रखो। ये फालतू की क्यू मैक्स करने से आपका कोई भी फ़ायदा नहीं होने वाला है। इसकी जगह पर आप अपने कैश को या तो इवेंट की रिंग लेने के लिए खर्च करें, उससे आपका वीआईपी बढ़ता है और वीआईपी से आपके सारे बेनिफिट्स कई गुना बढ़ जाते हैं। दूसरी जगह जो आपके कैश खर्च करने के लिए सबसे ज़्यादा अहम है वो ये है कि आप 89 कैश खर्च करके ये लेजेंडरी बॉक्सेस परचेस करें। तीन लेजेंडरी बॉक्सेस जितने भी आपके कैश हो आप यहाँ स्पेंड कर सकते हैं, क्योंकि एक कम पावर की लेजेंडरी भी सारी मैक्स क्यू से ऊपर रहती है हमेशा। और जैसा कि आप जानते हैं कि एक लेजेंडरी क्यू ही ऐसी क्यू है जो मैच हारने के बाद भी आपको कुछ ना कुछ फ़ायदा दे जाती है, आपको कुछ ना कुछ कॉइन्स आपके रिटर्न कर जाती है। बाकी कितनी भी स्पेशल क्यू हो, कितनी भी मैक्स क्यू हो, वो आपको कोई भी रिटर्न नहीं देती है। बाकी आप जहाँ जहाँ से आपको पीसेस मिल रहे हैं, फ्री वाले जहाँ से पीसेस मिल रहे हैं, वो पीसेस लेते रहिए और जहाँ तक आपकी आइस ब्रेकर क्यू पहुँच जाए पहुँचा दीजिए। मैक्स करने के लिए ज़्यादा खर्चा वगैरह करने की ज़रूरत नहीं है। आज की वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें। मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।